T C S और infosys के आ चुके हैं results and purely based on results आने वाले दो क्वार्टर के लिए कौन सा स्टॉक बेटर लग रहा है डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। देखिए, अगर हम आज के दिन के फॉल की बात करें तो twenty nineteen twenty second October twenty nineteen में infosys फॉल हुआ था sixteen point one nine percent. उसके बाद का सबसे मेजर क्रैक पड़ा है आज के दिन। Even twenty third March twenty twenty Covid के समय में भी infosys का मैक्सिमम फॉल था ten percent in one day. तो आज का फॉल काफी ज्यादा डेंजरस था infosys में, हमें समझना पड़ेगा। रेवेन्यू की ग्रोथ रेट पूरे के पूरे साल twenty twenty three twenty twenty four की एक्सपेक्टेशंस है फोर परसेंट से लेकर सेवन परसेंट के बीच की मैनेजमेंट की। उसी के अगेंस्ट हमारी यहाँ पे एक्सपेक्टेशंस बन रही थी मिनिमम टेन परसेंट की, स्पेशली ये ध्यान रखते हुए कि infosys एक ऐसी कंपनी है जो लीड करती है यूजुअली I T sector में। इवन इन्होंने अपने एम्प्लॉयज को फायर किया जिसके अगेंस्ट में बिल्कुल नेक टू नेक चला है टीसीएस। तो सारे पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए आने वाले दो क्वार्टर के लिए TCS कंपैरेटिवली बेटर प्लेस है as compare to Infosys purely based on results. Even जो नेट प्रॉफिट आया है इस क्वार्टर का एक्सपेक्टेशन से रफली दस परसेंट डाउन आया है। वैल्यूएशन की बात करें तो infosys आज के दिन बीस के पी रेशियो के आसपास चल रहा है और अगर हम वैल्यूएशन की बात करें तो टीसीएस के कंपैरिजन से ऑलमोस्ट बीस परसेंट के डिस्काउंट पे चल रहा है Infosys. Even after knowing this, future की एक्सपेक्टेशंस को ध्यान में रखते हुए टीसीएस कंपैरेटिवली बेटर प्लेस है। अब हम चलते हैं स्क्रीन पर और टेक्निकल लेवल पे चेकआउट कर लेते हैं। दोनों ही स्टॉक में एक इंपॉर्टेंट strategy अप्लाई हो रही है, चलिए चलते हैं। सबसे पहले मैंने आपके सामने टीसीएस का चार्ट प्रेजेंट कर दिया है और यहां पे मैंने आपके लिए वीकली चार्ट यहां पे प्रेजेंट किया है। एक चीज ध्यान से देखिएगा, अगर आपने हमारी बॉलिंजर बैंड की strategy देखी होगी, जरूरत पड़े तो मैंने ऊपर आई बटन पे आपके लिए उस strategy का वीडियो डाल रखा है, जाके चेकआउट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए। उस strategy में हमने बात करी थी कि जब भी बॉलिंजर बैंड एकदम फ्लैट होने लग जाए, देखिए अभी तक ये बहुत पास में नहीं आया है, स्क्वीज होना जरूरी है, अभी फ्लैट होना स्टार्ट हो गया है। अगर फ्लैट होने के बाद ये स्क्वीज होता है और उसके बाद कोई ट्रेंड पकड़ता है तो एक बड़ा लंबा ट्रेंड हो सकता है, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। अब आप इस इंपॉर्टेंट पॉइंट को ध्यान रखते हुए कि अगर ये थोड़ा सा स्क्वीज होता है थोड़े समय के लिए उसके बाद ट्रेंड पकड़ता है तो एक बड़ा मूव आपको मिल सकता है, इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। मैं आपके सामने डेली कैंडलस्टिक का प्रेजेंट कर रहा हूं और चीजों को डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूं। फ्लैट हो चुका है बॉलिंजर बैंड, तो आने वाले समय में एक इंपॉर्टेंट लेवल्स के बाद हमें एक बड़ा पॉइंट मिल सकता है, एक बड़ा मूव मिल सकता है टीसीएस में। हो सकता है एक आधा वीक मिल जाए, पर ये धीरे धीरे रेडी हो रहा है वीकली कैंडल्स पे, इस चीज का ध्यान रखिएगा। अब अगर हम बात करें तो मैंने आपके लिए एक बिल्कुल फ्लैट बेस का पैटर्न बनाया था यहाँ पे, जिसका ऊपर की रेंज थी थ्री वन सेवन जीरो की। इसके ऊपर जाने के बाद ही टीसीएस यहाँ पे स्ट्रेंथ पकड़ेगा। आज के दिन भी इस लेवल को क्रॉस नहीं कर पाया। एंड अगर इस फ्लैट बेस की लोअर रेंज की बात करी जाए, जिसको ये बार बार सस्टेन कर रहा था थर्टी वन हंड्रेड का लेवल, आज के दिन इंट्राडे में इसको नीचे की साइड कट किया है। अब अगर इसके नीचे कभी वापस जाता है तो यहाँ पे एक शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी भी आ सकती है। बहुत सिंपल से चार्ट आपके सामने बने हुए हैं, फ्लैट बेस के बीच में आज के दिन ये फंसा हुआ है, जिस भी साइड निकल सकता है। छोटा सा एक स्विंग की अपॉर्चुनिटी हमारे सामने आ जाती है।
नेक्स्ट बात करते हैं infosys की। देखिए infosys में हुआ यह है कि एक बहुत मेजर गैप डाउन हुआ है। अब इस सिचुएशन में नॉर्मली ये जो गैप डाउन का ऊपर की रेंज होती है जो रफली आती है वन थ्री एट फाइव से लेके वन थ्री फाइव जीरो की रेंज, अगर इस रेंज में हमें कभी भी मिलता है infosys तो एक बार यहां पे शॉर्ट वापस से अटेम्प्ट किया जा सकता है, क्योंकि ये लेवल एक रेजिस्टेंस के जैसे काम करने वाला है। ऐसे मेजर गैप डाउन में प्रोवाइडेड आने वाले दो से तीन दिनों में एटलीस्ट थर्टीन हंड्रेड के नीचे नीचे स्टॉक बना रहता है तो एक बहुत अच्छी ट्रेड हमें दे सकता है। वैसे भी अगर हम लंबे लेवल के चार्ट पे जाए, इवन मैं आपके लिए वीकली चार्ट लगाऊं और एक इंपॉर्टेंट लेवल निकालने की कोशिश करूं सपोर्ट का, तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल आता है जो रफली वन वन सेवन फाइव के आता है, जिसके पास काफी समय तक इस चार्ट ने यहां पे थोड़ा सा टाइम पास किया था और फिर निकाला था। तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए इसने अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स के आसपास के सपोर्ट लिए है, तो इस लेवल को सस्टेन करना इंपॉर्टेंट होगा। क्या यहां पे हमें डेड कैट बाउंस मिल सकता है? जिस तरीके का ऐसा फॉल आया है उसमें यूजुअली दो दिन के बाउंस के बाद मैक्सिमम, मतलब आज का जो बाउंस आया वो फर्स्ट डे हो गया, सेकेंड डे बाउंस के बाद अगर ये बाउंस सस्टेन होता है तब तो इसमें एटलीस्ट कोई स्ट्रेंथ मिलती है, वरना ये वापस से अपने इनिशियल डायरेक्शन यानी कि फॉल होने वाले डायरेक्शन की तरफ जा सकता है। यहां पे इस चार्ट में अब मेजर रेजिस्टेंस इमीडिएटली आने वाला है थर्टीन हंड्रेड इलेवन के आसपास का, और अगर हमें थर्टीन फिफ्टी के आसपास और थर्टीन एटी फाइव के आसपास, मतलब इस रेंज में कभी भी हमें ये कैंडल मिलता है और कुछ एक वीक कैंडल बनाता है तो यहां पे हमारे लिए शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी बनी रहेगी। ये हो चुका है दोनों के दोनों चार्ट का एनालिसिस। अब चलते हैं हमारे पहले पार्ट पर जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले फ्रंटलाइन इंडेक्स की बात करते हैं। Sensex point eight six percent negative रहा, Nifty point six eight percent negative था, बैंक nifty आज के दिन पॉजिटिव था पॉइंट थ्री एट परसेंट और मिड कैप इंडेक्स भी पॉइंट फोर जीरो परसेंट के आसपास पॉजिटिव था। मार्केट में आज के दिन हुआ ये कि जितना भी फॉल हो रहा था उस फॉल का सेवेंटी से लेके एट्टी परसेंट का फ्रंटलाइन इंडेक्स का फॉल हो रहा था because of I T index. I T index जिस तरीके से करेक्ट हुआ है ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद one of the sharpest correction हमने आज के दिन देख लिया है। पर I T को अगर हम हटा दे तो इसके अलावा broader market, bank Nifty, Reliance ये सभी स्ट्रेंथ शो कर रहे थे। अगर हम एडवांस लाइन रेशियो की बात करें तो थाउजेंड के आसपास स्टॉक एडवांस हुए, जिसके अगेंस्ट में थाउजेंड के आसपास ही स्टॉक डिक्लाइन हुए। जैसे ही मॉर्निंग में हुआ था एडवांस लाइन रेशियो सबसे पुअर था और पूरे दिन एडवांस लाइन रेशियो अच्छा होता गया। मतलब हुआ ये कि आज का दिन एक वन ऑफ the day था जहां पे I T index की वजह से इंडेक्स में थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला, पर ओवरऑल मार्केट ने अपनी स्ट्रेंथ को प्रूव किया है, जो आपके लिए पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है आने वाले एक से दो हफ्ते के पॉइंट ऑफ व्यू से। P S U bank, F M C ji, realty अच्छा परफॉर्म करे, जिसके अगेंस्ट में I T obviously सबसे बड़ा डेंजर मूवमेंट था और सबसे ज्यादा खराब था आज के दिन। इसी के अगेंस्ट में financial services, pharma, health care भी पुअर थे। विक्स ट्वेल्व पॉइंट टू सिक्स पे कंफर्टेबल है और nifty के मोमेंट की बात करी जाए तो ओपनिंग हुई थी सेवनटीन थाउजेंड एट सिक्सटी थ्री की। मार्केट में डिप लगता है, वो डिप का बाउंस बैक होता है और पूरे दिन वो बाउंस बैक सस्टेन हो जाता है। इस तरीके से आज के दिन का मोमेंट था। अब आज के दिन का लो कल के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। डिस्कस करेंगे हम नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारो's मार्केट।
देखो, मार्केट पे डिस्कस करें ना हम, उससे पहले लाइफ को डिस्कस करते हैं। हुआ ये कि अभी फ्राइडे सैटरडे संडे छुट्टी थी, पर उस छुट्टी में भी मुझे ज्यादा नहीं तो कम से कम हंड्रेड से ऊपर ट्विटर पे या फिर इंस्टाग्राम पे मिला दिया जाए तो मुझे मैसेजेस आए मार्केट के रिलेटेड कि मार्केट में क्या होगा, मार्केट में दिक्कत लग रही है, I T टूटने वाला है, यू एस मार्केट में थोड़ा सा टेंशन लग रहा है। मैं आपसे ना एक पॉइंट बोलता हूं, देखिए जिस समय आपका मार्केट ऑफ हो उस समय आपको प्रॉपरली एंजॉय करना चाहिए। जिस समय आपकी लाइफ में छुट्टी हो उस दिन जेन्युइनली अपने फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए और एंजॉय करना चाहिए। आज के दिन जब मैंने कुछ लोगों से बात करता हूं मैं पर्सनली, तो मुझे लगता है कि हम काम करते हैं दिन में दस ग्यारह घंटे, बाद के एक या दो घंटे एंजॉय करने के लिए। वीक की बात करता हूं, वीक में छह दिन बहुत ज्यादा काम करते रहते हैं। आखिरी के जो वीकेंड होता है, जो संडे होता है, जिसको हम आधा सोते हुए निकाल देते हैं, उसके अलावा सिर्फ छह घंटे एंजॉय करने के लिए हम छह दिन भरपूर काम करते हैं। और जब हम छह दिन काम कर रहे होते हैं उस समय हम फुल टाइम स्ट्रेस में रहते हैं। हम लोग ऑलमोस्ट बारह महीने काम कर लेते हैं, उसके बाद बारह दिन की वेकेशन के लिए ये सोचते हैं कि बारह दिन की वेकेशन मिलेगी, इसलिए बारह महीने रोते रोते निकाल देते हैं। इस तरीके से काम नहीं होता। पूरे दिन काम करते हैं और खाना खाते वक्त पांच मिनट में खाना खा के वापस से लग जाते हैं। अपने आप को टाइम देना जरूरी है। जब आप काम कर रहे हैं या तो अपने काम को एंजॉय करिए। देखिए बेस्ट ये होता है कि अगर आपने काम को एंजॉय कर रहे हैं और उसमें स्ट्रेस नहीं ले रहे तो आपकी लाइफ बहुत सुकूनमय होने वाली है। वरना ऐसा मत करिए कि काम कर रहे हैं उस समय भी स्ट्रेस, जब छुट्टी हो रही है तो उस समय वापस से स्ट्रेस की कल से काम करना है। ये कैसा काम हुआ, ध्यान रखिएगा इस बात का। चलिए हम बात करते हैं मार्केट की। Put call ratio point nine two के पास है, जिसका मतलब ये होता है कि अगर मार्केट में एक आधा दिन वापस से डिप आता है तो मार्केट एक ऐसे पॉइंट पे चल जाएगा जहां पे हमें डिप में बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलती जाएगी। चलते स्क्रीन पे और चीजों को डिस्कस करना शुरू करते हैं। सबसे पहले एफ I S और डी I S का डेटा चेकआउट कर लेते हैं। थर्टींथ ऑफ अप्रैल को एफ I S ने रफली यहां पे टू ट्वेंटी वन करोड़ की परचेस करी थी और डी I S ने इतना ही अमाउंट बेचा था। ठीक अमाउंट है, कोई बड़ा अमाउंट नहीं है जो हमारा ज्यादा ध्यान अट्रैक्ट करे। अब nifty की बात करें तो ध्यान से समझेगा आज का मोमेंट। कल के दिन मार्केट जब भी सत्रह हज़ार सात सौ पैंतीस, मतलब जहां पे क्लोज हुआ है वहां से बहुत ही क्लोज, यानी कि सत्रह हज़ार सात सौ पैंतीस छत्तीस के लेवल को क्रॉस करके ऊपर निकलता है, तो एक बार यहां पे हमें पॉजिटिव ट्रेड के लिए रेडी होना होगा, जिसकी कंफर्मेशन हमें सत्रह हज़ार आठ सौ बीस के ऊपर सेशन होने के बाद वापस मिल जाएगी। वैसे अगर आपको याद हो तो हम लॉन्ग टर्म में हमेशा बात करते हैं कि सत्रह हज़ार आठ सौ के लेवल के आसपास थोड़ी सी वॉलेटिलिटी मिलेगी। मेंबर स्पेशली ध्यान रखिए, हमने स्पेशली बात करी थी कि अगर प्रॉफिट बुक करना है नीचे के लेवल पे बाय किए हुए चीजों का तो सत्रह हज़ार आठ सौ पे कर सकते हैं। ऑल्दो पूरा प्रॉफिट कभी बुक किया तो मार्केट आपको काफी ज्यादा परेशान कर सकता है आने वाले समय में। इसी के अगेंस्ट में अगर हम शॉर्ट की बात करें तो जब भी मार्केट, देखिए आज मार्केट ने जिस तरीके की क्लोजिंग दी है ना, बहुत ईजी है कल के दिन ट्रेड करना। ऑल्दो कल के दिन एक वॉलेटाइल दिन रहने की, जहां पे मार्केट बढ़ेगा भी सही और बढ़ने के बाद चाहे तो दोनों साइड के मूवमेंट दे दे, ऐसे दिन होने की पूरी पूरी उम्मीद है, इसीलिए मार्केट में कल के दिन सौ पॉइंट का टारगेट और तीस चालीस पॉइंट के स्टॉप लॉस से ज्यादा काम मत करिएगा। अगर आप इमीडिएटली सत्रह हज़ार सात सौ तीस के ऊपर बाय करते हैं तो इमीडिएटली सिर्फ सौ पॉइंट का टारगेट रखिए, तीस पॉइंट्स का स्टॉप लॉस रखिए। इसी के अगेंस्ट में अगर हम नेगेटिव साइड की बात करें तो नेगेटिव साइड की ट्रेड हमें मिलती है जब भी मार्केट सत्रह हज़ार पाँच सौ अस्सी के लेवल को अंडरकट करता है तो नेगेटिव साइड की ट्रेड मिलती है, या फिर सत्रह हज़ार आठ सौ बीस के पास जाके आपको कंफर्मेशन दे कैंडलस्टिक के बेसिस पे, तो यहां पे शॉर्ट का ट्राई किया जा सकता है छोटे से इंट्राडे के लिए और तीस पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ। कल के दिन एक वॉलेटाइल दिन हो सकता है, तो उस चीज बैक ऑफ the mind रख लीजिएगा। बैंक nifty की बात करें तो बैंक nifty ने भी एग्जैक्टली अपने रेजिस्टेंस बयालीस हज़ार तीन सौ के आसपास से करेक्शन दिया और इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो इमीडिएटली मिल रहा था इकतालीस हज़ार आठ सौ का, वहीं से ही बाउंस बैक यहां पे दे दिया। कल के दिन बयालीस हज़ार तीन सौ क्रॉस करके ऊपर निकलता है तो यहां पे हमारे लिए एक पॉजिटिव ट्रेड ट्रिगर होती है। नेगेटिव साइड की ट्रेड कभी भी बयालीस हज़ार से पहले ट्रिगर नहीं होगी, बयालीस हज़ार के नीचे मार्केट जाएगा तभी यहां पे छोटे से दो सौ पॉइंट का टारगेट और पचास पॉइंट के स्टॉप लॉस से काम किया जा सकता है। बैंक nifty में पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस और दो सौ पॉइंट के टारगेट का ध्यान रखना पड़ेगा। कल के दिन बैंक nifty में वापस से पॉजिटिव साइड की ट्रेड की तरफ बायस रहेगा। इवन nifty में फर्स्ट हाफ में पॉजिटिव साइड की ट्रेड को मैं ढूंढने की ज्यादा कोशिश करूंगा as compare to negative side, या फिर थोड़ा सा शॉर्ट करने की ज्यादा मेरी यहां पे इच्छा नहीं होगी as compare to that positive side की ट्रेड का बायस रहेगा, पर वॉलेटाइल दिन होने की पूरी पूरी उम्मीद है। अब हम बात करें इंपॉर्टेंट स्टॉक की, तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट स्टॉक आता है हमारे सामने मुथूट। एक अच्छा स्टॉक बना हुआ है, कभी भी एक हज़ार साठ के लेवल को क्रॉस करके ऊपर जाए तो लंबी रैली के लिए रेडी होगा। अगर कभी भी डिप देता है तो थाउजेंड के लेवल के आसपास एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट आने वाला है, अच्छी तरीके से निकाल रहा है। और कभी भी ध्यान रखिएगा कि गोल्ड के मूव देने से पहले हमेशा आपको मुथूट मूव दे देता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टॉक होने वाला है त्रिवेणी टर्बाइन। ढाई दिन के फंडा के लिए तीन सौ तीस के आसपास मिले या फिर तीन सौ पैंतीस को इमीडिएटली जैसे ये क्रॉस करता है इमीडिएटली हमें तीन सौ चालीस, तीन सौ पैंतालीस और तीन सौ पचास तक के लेवल यहाँ पे इमीडिएटली मिल सकते हैं, जिसका हमें ध्यान रखना पड़ेगा प्योरली बेस्ड ऑन ढाई दिन का फंडा। फाइनल इंपॉर्टेंट स्टॉक जिसको हम स्टडी करेंगे उससे पहले देखिए हमारे कोर्स जिसका नाम है सेवन ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज, उस कोर्स में ऑलरेडी आपको सोलह परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है just for first twenty participant में आपकी रेफरेंस के लिए, because वो कोर्स टुवर्ड्स the end जा रहा है। जितने भी मुझे वीडियोस देने थे उस कोर्स में सारे के सारे कंप्लीट होने के पास है, इसीलिए फर्स्ट ट्वेंटी पार्टिसिपेंट जो भी यूज करना चाहते हैं थर्टी परसेंट का मैं एडिशनल डिस्काउंट देने वाला हूं। और यहां पे ये कोर्स ऐसा है जहां पे आपको हर एक टाइप की स्ट्रैटेजीज मिलेगी, चाहे वो ऑप्शंस के रिलेटेड हो, इंट्राडे के रिलेटेड हो, स्विंग के रिलेटेड हो, पोजिशनल के रिलेटेड हो। कोर्स टुवर्ड्स the completion जा रहा है, सिर्फ एक वीडियो पेंडिंग है, इसीलिए आपके लिए एक स्पेशल ऑफर डाल दिया है। फाइनल इंपॉर्टेंट स्टॉक हमारे सामने आता है एक्शन कंस्ट्रक्शन। चार सौ के आसपास रहता है, तीन सौ नाइंटी के आसपास इंपॉर्टेंट सपोर्ट है जिसका ध्यान रहेगा। चार सौ सात के लेवल को क्रॉस करते ही चार सौ दस, चार सौ बारह एंड चार सौ पंद्रह तक के थर्ड टारगेट्स के लिए काम किया जा सकता है। छोटा सा स्टॉप लॉस यहाँ पे मेंटेन होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। Happy learning and I will see you very soon.